Good morning students, I am Mrs. Reena Ramula for class Mukherjee and today we are going to learn subject English. आज मैं आपको इंग्रिश में पढ़ाऊंगी, phonic sound of I. इस्ते पहले मैंने आपको पढ़ाय था sound of A, sound of E. आज पढ़ाऊंगी आपको sound of I. sound of I नहीं की ऐसे वर्ड जिसमें I का यूज होता है. Okay, now we will start. पी, एच, आई, एन, थिन, थिन मिल्स पतला. Next, S-I-T, सिट, सिट मेंस बैटना. Next line, C-H-I-N, चिन, चिन मिल्स थुद्दी. Next step, F-I-L-L, फिल, फिल मिल्स भर्णा. Next line, M-I-L-L, मिल्स, मिल्स, चक्की, मिल्स, चक्की. And last step, के, आई, एल, एल, किल, किल मिल्स, मार्ना. किल मिल्स, मार्ना. Now repeat again, आज मैंने आपको लिखा है, Ponic Sound of I. ऐसे words जिन में आई का यूज हुआ है. T-H-I-N, थिन, थिन, थिन में पतला. S-I-T, सिट, सिट में बैठना. C-H-I-N, चिन, चिन में थुद्दी. F-I-L-L, फिल, फिल मिन्स, भर्ना. M-I-L-L, मिल, मिल मिन्स, चक्की. K-I-L-L, किल, किल मिन्स, मार्ना. ये सारे words आपके क्या है, Sound of I के हैं. इसलिए हम सारे words के I letter को अंडरलाइन करेंगे. So, dear students, आप भी अपनी notebook में बिल्कुल ऐसे ही लिखोगे. सबसे उपर आपका topic आएगा, Ponic Sound of I. उसके बाद आप words, इन words को लिखेंगे. प्रतेज लाइन के बाद आप one-one line लाइन लीख करोगे. प्रतेज वर्ट्स के आप I letter को अंडरलाइन करोगे. इसे good handwriting में लिखोगे और अच्छा से लेंजी करोगे. Okay? Thank you.